नवश्कार मैं हूँ सूकरती रोय चैटर जी और बॉल्सकाई में आप सभी का स्वागत है कोरोना वाइरस संक्रमन ना केवल लोगों को अपनी चपेट में ले रहा बल्के सवैश्विक महमारी ने कई बीमारियों का खत्रा भी बढ़ा दिया है महमारी के शुरुवात के बार डायबिटीज और मोटापी की समस्या में लगातार इजाफा देखा गया है वहीं समय समय पर एक्सपर्ट्स और यहां तक की विश्व स्वास्त संगठन ने भी कोरोना काल में विभिन स्वास्त समस्याओं के बढ़नी की आश्रंका जताई है अब शोध करताओं ने दावा किया है कि कोरोना वायरस संक्रमन की वज़े से टीबी के मरीजों में ये बीमारी दोबारा उभर सकती है हाले में एक स्टेडी के परणाम के आधार पर दावा किया गया है कि सार्स कोवी 2 जो कोविड 19 संक्रमन का कारण है ये वायरस निश्क्रिय टीबी को दोबारा सक्रिय करने में सक्षम होता है इस स्टेडी का आयोजन मैसेचूल सेट्स युनिवरस्टी और भारत की गोवाहती शहर में इस्थित भारती प्रोध्योगी की संस्थान के रिसर्चर्चर्स ने मिलकर किया है स्टेडी के अंत में शोधकरता जिन निसकरशों पर पहुंचे उसके अनुसार SIRS COVID-2 टीबी के निश्क्रिय को दोबारा सक्रिय कर सकता है इस स्टडी के मुताबिक और वायरस के संक्रमर ने चुहों में निश्क्रिय माईको बैक्टिरियम ट्यूबर कुलॉसिस को फिर सक्रिय कर दिया वहीं से स्टडी के मताबिक कोरोना वायरस महमारी के लिए जो वैक्सीन तैयार की जा रही है उनकी मदद से टीवी की बीमारी से भी सुरक्षा मिलती है इसलिए ऐसा कहा जा सकता है कि कोविड वैक्सिनेशन ना केवल कोरोना संक्रमन वलकि टीवी से भी आपको बचाता है बता दें कि ये स्टडी भारत के लिए बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत जैसे विकाश शील देश में टीवी की बीमारी एक बड़े बोज के तौर पर देखी जाती रही है वहीं कोरोना काल में भी भारत में टीवी के मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी देखी गई इनमें से जातर लोग ऐसे हैं जिनमें टीवी पहले निश्क्रिय था लेकिन कोविड संक्रमन के बाद ये सक्रिय हो गया उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होका और वीडियो को लाइक और शेर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले